नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा. इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि लिूलिलो क्रीम का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है. लिूलिलो क्रीम को कैसे लगाना चाहिए और लिूलिलो क्रीम की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं. और यह भी डिसकस करेंगे कि लिूलिलो क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. लिूलिलो क्रीम एक एंटी फंदल दवा है. लिूलिलो क्रीम का उप्योग फंदल इंफेक्शन होने पर किया जाता है. तवचा पर फंदल इंफेक्शन होने पर तवचा में लाल धब्बे, दाद, खाज, खुजली और तवचा में जखम आदी लक्षन दिखाई देने दावा फंदल इन्फेक्शन होने पर तवचा पर पपड़ी जमना, तवचा का पपड़ी बन कर उतरना, तवचा में दरारे होना, तवचा का कुछ हिस्सा सफेद वन नरम होना आदी लक्षन भी फंदल इन्फेक्शन होने पर हो सकते हैं. फंदल इन्फेक्शन शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है। फंदल इन्फेक्शन नाखुनों और जांगों में भी हो सकता है। इसलिए नाखुनों और जांगों के फंदल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर लिूलिलो क्रीम को लगाने की सला दे सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे कि लिूलिलो क्रीम को कैसे लगाना recommended होता है। लिूलिलो क्रीम को लगाने से पहले आपको अपने हाथों और प्रभावित एरिया को अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। और हाथों व प्रभावित एरिया को अच्छी तरह सुखाने के बाद लियू-लिलो क्रीम की एक पतली लेयर प्रभावित एरिया पर एक उंगली की मदद से हलके हाथ से फैला कर लगानी चाहिए. और लियू-लिलो क्रीम को ज्यादा रगड कर नहीं लगाना चाहिए. लियू-लिलो क्रीम को लगाने के बाद आपको अपने हाथों को साबुन की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए. ताकि इंफेक्शन दूसरी जगह पर ना फैले. ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर लियू-लिलो क्रीम को दिन में एक ही बार लगाने की सला देते हैं. डॉक्तर लियू-लिलो क्रीम को एक सप्ता से लेकर दो सप्ता तक लगातार लगाने की सला दे सकते हैं. दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में लिूलिलो क्रीम की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं। लिूलिलो क्रीम की वजह से एलर्जी होने पर भी हो सकते हैं। इसलिए जब तक फंगल इंफेक्शन अच्छी तरह से ठीक न हो जाए। तब तक संक्रमित व्यक्ति के कपडों और शारिरिक संपर्क में आने से बचना चाहिए। लिूलिलो क्रीम को आख, नाक, मुह और वजाइना के अंदर लगाना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए लिूलिलो क्रीम को आख, नाक, मुह और वजाइना के अंदर नहीं लगाना चाहिए। अभी इसके बारे में परियाप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि लिूलिलो क्रीम प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं। इसलिए ज्यादा तर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को लिूलिलो क्रीम को ना लगाने की ही सला देते हैं। लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को लिू-लिलो क्रीम को लगाने की सला दे सकते हैं। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका लिू-लिलो क्रीम से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।